दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर। फ्रेंड, हमारा आज लेक्चर नंबर टू आरबीआई का, यानी कि हम बोल सकते हैं कि बैंकिंग सिस्टम का आज हमारा चलेगा। इससे पहले यार मैंने एडिटोरियल स्टार्ट किए हैं, आप चाहो तो देख सकते हो। साथ में करंट अफेयर्स भी हम स्टार्ट कर रखे हैं, मेरे ही द्वारा आ रहा है। थोड़ा वर्कलोड ज़्यादा है, अपने आप को थोड़ा यूट्यूब में ज़्यादा एंगेजमेंट कर रखा है, तो मेरे पास टाइम की भी काफ़ी ज़्यादा शॉर्ट मुझे देखने को मिल रही है। अभी कोई लैपटॉप में पौने चार हो रहे हैं रात के, मैं इसलिए बना रहा हूँ ताकि मैं अपनी तरफ से कमिटमेंट को पूरा कर सकूँ, ताकि मेरी तरफ से आपको डेली वीडियो दे सकूँ। लास्ट वीडियो में हमने अगर देखें तो हमने आरबीआई को समझा था, डिटेल में थोड़ा सा समझा था, और लेकिन मैं थोड़ा जल्दीबाजी में अगर हम बात करें तो हम उसके जो कार्य होते हैं उसके ऊपर डिटेल में ना करते हुए जल्दी जल्दी में निकल गया था। तो आज कार्य को समझेंगे अच्छे से, और साथ में आज हम एनटीडीएल को समझेंगे, और साथ में अगर टाइम मिला तो सीआरआर को, कैश रिजर्व रेशियो को भी यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजीज भी डाली हैं इसमें, प्रतिभूतियाँ क्या होती हैं, क्या है उनका मेन मकसद, तो कुछ ऐसे ऐसे जो टर्मिनोलॉजीज है जहां मुझे लगता है कि इस टॉपिक में ये टॉपिक आएगा, उस तो उस बेसिक्स को पहले समझा देना, ताकि जब मैं एक्सप्लेन करूं तो बच्चों को बहुत अच्छे से जो है चीज़ें समझ आ सके। तो मेरा नाम Nitin Arora है, मैंने काफ़ी सारी बुक्स को मतलब आप बोल सकते हो कंपाइल कर रखा है, नोट लिखा तो नहीं कह सकता मैं, बट हाँ मैंने काफ़ी सारी बुक्स को कंपाइल किया है। आप हमारे आ, मतलब अमेजोन या फ्लिपकार्ट पे आप देख सकते हो। तो आज के देखिए टॉपिक की अगर हम बात करें तो देखिए <clears throat> अगर मैं बोलूँ आपको क्लियर कट बोलूँ तो लास्ट वीडियो में हमने पहले इसको समझा था, यानी कि हम अभी तक अगर हम देखें तो हम अभी यहाँ पर इंट्रोडक्शन पे ही है जो कुल मिला के जो हम फंसे हुए हैं, ठीक है। इसके बाद फिर हम money market, capital market, money supply, Indian banking system जो भी है सारी चीज़ें इंट्रोडक्शन हो गया। अब हम यहाँ पर आरबीआई के फंक्शंस के पीछे भाग रहे हैं, इसके बाद ऑब्जेक्टिव फंक्शंस एंड इसके पीछे मतलब कुल मिला के हम अभी हम यहाँ पर जो है स्टैंड हम यहाँ पर करेंगे। फिर इसके बाद पूरा चार्ट हम अच्छे से कवर करेंगे, no need to be worry. हमने ये देखा था रिजर्व बैंक के कार्य क्या होते हैं, रिजर्व बैंक क्या है, ये सारी चीज़ें जो है हम कुल मिला के चलते हुए चले गए थे। लेकिन हम फिर केंद्रीय बोर्ड को भी मैंने बहुत ज़्यादा डिटेल में समझाया था कि बेसिकली एक गवर्नर होता है और चार डिप्टी गवर्नर जो हमें देखने को यहाँ पे मिलते हैं, गवर्नमेंट के द्वारा जो यहाँ पे चौदह हमें जो है देखने को मिलते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद इसका विधिक ढांचा आ गया था कि इसका बेसिकली दो पे ज़्यादा कंट्रोल रहता है। फिर इसके कुछ हमने ये भी देखा था कहाँ कहाँ से कंट्रोल करता है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए, क्योंकि आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आपको अधिनियम्स के बारे में भी पता होना चाहिए कि UPSC जो है कहाँ कहाँ से। फिर हमने क्षेत्रीय कार्यालय देखे थे और साथ में कहीं ना कहीं हमने पूर्व समत्वालिक जो है इनके बारे में हमने चर्चा करी थी। रिजर्व बैंक के कार्यों के बारे में बात करते हैं। देखो मौद्रिक स्थिति, <clears throat> ठीक है, अगर आप देखें तो मौद्रिक स्थिति बनाए रखने के लिए नोटों के निर्गमन को बनाए रखता है। यानी कि जब हमने देखा कि मौद्रिक जब स्थिति आती है, ठीक है, तो मतलब मौद्रिक स्थिति को जब करते हैं तो नोटों का ऑथराइज्ड अगर हम बात करें, जिसका ऑथराइजेशन है वो कहीं ना कहीं अगर बोलें तो हमें इनके पास ही जो है देखने को मिलता है, ठीक है। यानी कि ऐसा नहीं है कि एसबीआई उठा के अपने नोट छाप दे, पीएनबी उठा के नोट छाप दे, नहीं, ओनली इसका जो अथॉरिटी है वो है आरबीआई के पास। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ही जो है इसके बाद अथॉरिटी जो है देखने को मिलती है। मुद्रा ऋण प्रणाली संचालन भी करता है।
मुद्रा में कितनी कमी है, कितना लोन देना चाहिए मार्केट में according to the slow down. देखो जब भी स्लो होगा चीजें, ध्यान से देखो Basic कंसेप्ट को समझो, क्योंकि मेन है बेसिक्स को समझना। बेसिक्स समझ, जब भी स्लो, अगर मान लो यार तुम ही हो, ठीक है, चलो तुम नहीं, पहले ये समझो कि स्लो डाउन अगर चल रहा है, ठीक है, एक तरह अगर मान लो स्लो डाउन चल रहा है तो क्या होगा भाई, नौकरियाँ कम हो गई, फैक्ट्रियाँ बंद हो गई, ये सारी चीजें चल रही है, तो इनमें क्या है, यानी कहीं ना कहीं इनको कैपिटल की आवश्यकता होगी कि कहीं ना कहीं भाई आए कोई आके इनको लोन दे, यही होगा भाई। कहीं ना कहीं अगर बात करें कंपनी अगर आए तो लोन यहाँ से इनके ऊपर जाएगा, ठीक है, ताकि क्यों स्लो है तो इसको फास्ट करना है। अगर फास्ट है, अगर मान लो फास्ट है तो क्या होगा, पैसा खींचा जाएगा कि लाओ इनको पैसे को खींचो, यानी कि तो पैसा कैसे खींचेंगे, इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिए। कल को मान लो कोई लोन भी लेता है तो उसको हटाओ, हम पाँच की जगह हम सात आठ परसेंट लेंगे। तो देखो ये तीन परसेंट चार परसेंट ना दिखने में आपको बहुत लगते हैं यार तीन परसेंट चार परसेंट, लेकिन जब आप लंबे टाइम के लिए लोन लेते हो और जब बड़ा अमाउंट लेते हो तो आपको इंटरेस्ट बहुत ज्यादा देना पड़ता है। मान लो किसी ने सौ करोड़ रुपए ले लिए, मान लो मान लो उसको आठ परसेंट के हिसाब से मिला, ठीक है, फिर पता चला इसको बारह परसेंट के हिसाब से आरबीआई दे रही है। अगर मान लो जो फास्ट इन्फ्लेशन का टाइम चल रहा है, यानी कि बात करें तो मतलब गवर्नमेंट चाहती है कि भाई जो पैसा है जो सक करा जाए मार्केट से, समझे मेरी बात को। तो यानी कि हमें यह पता चल गया आरबीआई जो है मुद्रा और ऋण प्रणाली संचालित भी जो है कुल मिलाकर यहाँ पे करती है। थर्ड पॉइंट की अगर हम बात करें, जटिल आर्थिक चुनौतियों से निपटने के लिए भी मौद्रिक नीति जो है कुल मिलाकर जो है तैयार करी जाती है। यानी कि हमें यह पता चला कि कहीं ना कहीं जटिल आर्थिक जो हमारी जो नीतियां होती हैं, ठीक है, आर्थिक जो चुनौतियां होती हैं उनको भी निपटने के लिए भी कहीं ना कहीं अगर बात करें तो हमें मौद्रिक नीति का भी हमें परिप्रेक्ष्य में जो हमें देखने को मिलता है। यानी कि हमें ये बात समझ आ गई कि जब इकोनॉमी कंजेस्टेड है, यानी कि अगर बात करें बहुत ज्यादा मुश्किलें आ रही है, जैसे कि अभी कोविड के समय देखो तो सबसे ज्यादा जो है यहाँ पर आरबीआई ने अपने आके यहाँ पर रेपो रेट्स को घटाया था, ताकि क्योंकि स्लो डाउन थी इकोनॉमी, इकोनॉमी क्या थी, स्लो डाउन थी, लोगों का व्यापार नहीं था, धंधा नहीं था, कुछ नहीं था, तो लोगों को वो पैसा बांट रही थी कि ठीक है भैया आप इतने पे लोन ले लो यार, लेकिन हमें दे दो, मतलब कुल मिला के अगर हम देखें तो मोटा मोटा आप ऐसा कुल मिला के जो है आप कर लो। तो ये सब चीज़ों के कारण अगर हम देखें, ये सब चीज़ों के कारण ही जो है कुल मिलाकर अगर हम देखें तो आरबीआई का जो बेसिकली हमें काम देखने को मिलता है। समृद्धि को बनाए रखने के लिए मूल्य स्थिरता बनाए रखना, भाई मूल्य स्थिरता बहुत इंपॉर्टेंट टास्क है, क्योंकि जब चीजें इन्फ्लेशन पता चले आज तुम तीस रुपए किलो दूध, तीस रुपए का आधा किलो दूध ला रहे हो, पता चले अगले दिन सुबह उठे पता चले पैंतीस रुपए का हो गया, चालीस रुपए का हो गया। सोचो ये तो सिर्फ एक हाउस होल्ड की बात है, लेकिन अगर मोटा मोटा आप ये ऐसे समझो कि अगर जिसका दूध का कारोबार है या फिर मतलब दूध से मिठाइयाँ बनाता है तो उसके लिए कितना इफेक्ट होगा, तो वही वो भी रेट बढ़ाएगा। तो इसमें कहने का मतलब यह है कि मूल्य स्थिरता रखना, देखो इन्फ्लेशन यानी कि ऐसा नहीं है कि अमाउंट जो है फिक्स होना चाहिए, नहीं, ये भी इकोनॉमिक्स जो होते हैं वो गलत कहते हैं इस चीज को, बोलते हैं फिक्स नहीं होना चाहिए, it should be two to four percent के हिसाब से।
इतना इन्फ्लेशन चलता है और होना भी चाहिए, क्योंकि अगर दो से चार परसेंट के हिसाब से अगर इन्फ्लेशन नहीं हुआ, यानी मैक्सिमम पाँच परसेंट के हिसाब से अगर इन्फ्लेशन नहीं हुआ, तो उससे प्रोड्यूसर, जो बंदा धंधा कर रहा है, जो बिजनेसमैन है, उसको प्रॉफिट के लिए मोटिवेशन नहीं मिलेगा, क्योंकि उसका पैसा स्थिर हो जाएगा। तो इसलिए किसी भी इकोनॉमी में दो से चार परसेंट, चार परसेंट के हिसाब से अगर इन्फ्लेशन हो रहा है तो अच्छी बात है, लेकिन अगर यही चालीस परसेंट हो जाए तो फिर ये डेंजर है। स्थिति क्या हो जाएगी दोस्तों, ये बेसिकली अगर बात करें तो डेंजर के तौर पे हमें देखने को मिलेगा। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं। अन्य कार्यों में देखें तो बैंक की परिचालन के विभिन्न मापदंड भी बनाते हैं, आरबीआई अपने रूल्स बनाते हैं, भाई नहीं ये तो आरबीआई के खिलाफ है भाई, ये तो नहीं हो सकता। जैसे कि आपने देखा होगा अभी एसबीआई, आपने देखा होगा कि लंच के समय, लंच के समय अगर हम देखें तो क्या करते हैं, एसबीआई वाले सारे एक साथ लंच करते हैं सारे। भाई मेरा भी अकाउंट है, बहुत दर्द होता है ऑनेस्टली जी, इसलिए मैं फेडअप होकर सेंट्रल बैंक में गया था, और एक नंबर का बैंक है सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया। ठीक है, तो एसबीआई गया भाई, पता चला काउंटर बंद हो गए, अब पब्लिक खड़ी है माई बाप बन के, अरे कब खुलेगा। नहीं, आरबीआई ने रूल ये स्टैब्लिश किया कि लंच के समय आप कैश काउंटर या फिर कोई भी प्रोसेस को आप बंद नहीं कर सकते, आपको सब्स्टिट्यूट रखना पड़ेगा। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि कोई भी आदमी एक इकट्ठा लंच नहीं कर सकता, नहीं कर सकता, यानी कि आप बैंकिंग प्रोसेस को बंद नहीं कर सकते, चाहे वो एक बजा हो चाहे दो बजा हो। उस, उस कंडीशन में अगर बात करें तो कहीं ना कहीं लंच को जो है यहाँ पे, तो कहने का मतलब क्या हुआ, आरबीआई ने अपने मापदंड बना दिए, मापदंड ही तो बनाए ना, तो उसी चीज को लेके यहाँ पर एक हमें एक इंट्रोडक्शन देखने को मिलता है। सोचते हो कि सर एग्जाम्पल कहाँ कहाँ से ढूंढ ढूंढ के लाते, भाई देखो इकोनॉमी है, क्लिक करते हैं, समझ आया तो उसी को फिट कर देते हैं बस। सरकार के बैंकर के रूप में भी कार्य करता है। अब यार मान लो अब सरकार है भाई, करोड़ों रुपए की डील चलती है, ऐसा तो है नहीं कि हम जैसे चिल्लर आदमी, आ, भाई कितना है भाई मेरे अकाउंट में दो सौ रुपये पड़े हैं, लेकिन सरकार के साथ तो ऐसा नहीं होता। सरकार के साथ तो मिनिमम दो दो हजार करोड़ की बात होती है, दो दो हजार करोड़ सीआर की बात होती है, राइट। तो उस कंडीशन में भी जो बड़े बड़े अमाउंट्स, अब ऐसा तो है नहीं कि एसबीआई पूरा कर देगा, पीएनबी नहीं भाई, जब बड़ा हैवी अमाउंट चाहिए, मान लो दस हजार करोड़ पंद्रह हजार करोड़ रुपए चाहिए भाई, वो अगर सिंपल सा बैंक अगर करेगा तो उसकी हालत खराब हो जाएगी। तो उस कंडीशन में क्या, उस कंडीशन में फिर आर जो सरकार होती है वो रिजर्व बैंक से संपर्क करती है। रिजर्व बैंक ऐसा नहीं है कि फ्री में लोन बांटेगा, नहीं, वो भी एक तरह बिजनेस कर, क्यों उसके ऊपर भी ऑडिटर बैठे हैं, अगर फ्री में दे देगा तो उसकी हालत खराब कर देगा ऑडिटर, और फिर वो फिर मुद्दा उठेगा, मुद्दा पार्लियामेंट में जाएगा, पार्लियामेंट अगले बला बला होगा, सरकार यहाँ तक कि सरकारें भी गिर जाएँगी। यहाँ इसका एक पॉजिटिव, एक बहुत बड़ा इंपैक्ट हमें ये भी देखने को मिलता है, सरकार भी गिर जाएगी अगर, अगर आरबीआई ने अपनी मनमानी कर दी, सरकार को नहीं ये तो मोदी जी हैं, अलावा हमारे साथ हैं, नहीं, आरबीआई अपने रूल के हिसाब से चलेगा, जो, जो भी होगा वो अपने रूल के हिसाब से चलेगा। तो कहने का मतलब ये कि सरकार के बैंकर के रूप में भी कार्य करता है, क्यों, हैवी अमाउंट है।
केंद्र और राज्य सरकारों के व्यापारी बैंक के रूप में भी ये काम करता है, ऐसी बात नहीं, क्योंकि वही कभी कभी क्या होता है, राज्य सरकारों को भी हैवी अमाउंट चाहिए होता है, तो राज्य सरकारें भी जो है आरबीआई के साथ जो है कॉन्टेक्ट करती है। समझ आ गया। फिर एक तरह से बैंकों का माई बाप भी यही है। बैंकों का माई बाप का मतलब भाई कहीं ना कहीं अगर हम देखें तो बैंकों के लिए अगर देखें तो बैंकों की भी पूरी प्रणाली जो है देख के चलता है। यानी कि अगर हम देखें एसबीआई हो गया, पीएनबी हो गया, सेंट्रल बैंक हो गया, आईसीआईसीआई हो गया, जो भी हो गया, जिसको भी बैंक के अगर मान लो किसी को फंड्स की आवश्यकता है तो वो हर आदमी जो अगर बात करें तो आरबीआई से ही जो सबसे पहले कॉन्टेक्ट करता है। तो यानी कि बैंकों का बाप है, राइट। फिर विकासात्मक कार्यों के लिए प्रोत्साहन कार्य भी करता है। प्रोत्साहन कार्य मतलब कोई भी स्कीम्स होगी उसके लिए होगी, जैसे कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ ये हो गया, साथ में सुकन्या समृद्धि ये हो गया, स्कीम्स हो गई। तो इनमें भी आरबीआई कहना कहीं बोलता है कि इससे भी कोई सोशल इंपैक्ट, सोशल और इकोनॉमिक इंपैक्ट की तरफ जो है आगे बढ़ सके। समझ आ गया। तो ये हमारे कुछ कार्य थे जो मैं लास्ट टाइम जल्दीबाजी में कर गया था, तो अब इसको हमने डिटेल में थोड़ा सा देखा। अब समझो, <clears throat> देखो दोस्तों, मॉनेटरी पॉलिसी को समझने के लिए हमें दो पॉइंट्स चाहिए, जिसमें गुणात्मक उपाय और एक हमारा होता है परिणात्मक उपाय। गुण का मतलब क्या होता है यार, पहले वर्ड्स को समझो, क्योंकि देखो जब तक वर्ण को नहीं समझोगे जब तक कुछ नहीं समझ आएगा। भाई गुणात्मक उपाय को हम बोलते हैं क्वांटिटेटिव टूल्स और परिणात्मक उपाय को बोलते हैं क्वांटिटेटिव टूल्स, ठीक है, क्वालिटेटिव टूल्स सॉरी इसको बोलते हैं, ठीक है। तो पहले हम क्या करेंगे, क्वांटिटेटिव टूल्स पढ़ेंगे। मतलब ये जो आप बोलो कि डायरेक्ट, जब एक होता है डायरेक्ट और एक होता है इनडायरेक्ट, लेकिन डायरेक्टली आरबीआई का कंट्रोल होता है, इसको हम बोलते हैं क्वांटिटेटिव टूल्स, ठीक है। डायरेक्ट मतलब जब डायरेक्ट कोई चीज का इंप्लीमेंटेशन होता है तो उसको फिर हम यहाँ पर अगर हम बात करें तो इसको डायरेक्ट के तौर पे हम चीजों को समझने की कोशिश करते हैं। देखो अब अगर मैं एक साथ सारा समझाऊँगा तो तुम्हें खिचड़ी पक जाएगी, तो बेटर है अभी हम क्वांटिटेटिव टूल्स के बारे में पढ़ेंगे, यानी कि जिस किसी चीज का के थ्रू परिणाम निकलते हैं, किसी चीज के थ्रू, जब इसको हम परिणात्मक उपाय के तौर पर हम इसको समझते हैं, तो जिसके अंदर परिणात्मक उपाय में दो तरह के टूल्स होते हैं। ऐसे समझो, एक होता है डायरेक्ट और एक होता है इनडायरेक्ट। तो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट के टूल्स को जो हम अच्छे से जो है हम कुल मिलाकर जो है समझने की जो कोशिश जो हम अच्छे से जो है करने की यहाँ पे करेंगे। तो पहले अब हम क्या करेंगे, डायरेक्ट टूल्स को समझेंगे, जिसमें हम आपका सीआरआर और एसएलआर को पहले इन दो को बहुत अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे कि इसके महत्व, इसकी विशेषताएं, इनके बारे में बहुत ज्यादा डिटेल के अंदर हम समझने की जो कोशिश करते हैं। चलिए पहले कुछ टर्मिनोलॉजीज, जैसे कि मौद्रिक नीति से अभिप्राय, यानी मौद्रिक नीति क्या होती है, इसका अभिप्राय ये होता है कि किसी भी राष्ट्र के केंद्रीय बैंक द्वारा विभिन्न उपकरण, अभी जो मैं आपको आने वाले टाइम में समझाऊँगा आने वाले कुछ 10 से 12 वीडियो में, जिसमें कैश रिजर्व रेशियो, वैधानिक तरलता अनुपात, बैंक दर, रेपो रेट, रिवर्स रेट आदि के उपयोग से मुद्रा की ऋण उपलब्धता पर जब नियंत्रण स्थापित किया जाए, ये एक वर्ड ध्यान रखिएगा, नियंत्रण।
यानी कि जो भी डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टूल्स के थ्रू जब भी इकोनॉमी के अंदर मौद्रिक नीति के अंदर जब इन टूल्स का जब हम उपयोग करते हैं, अभी तो समझ नहीं आया, सब तो ऊपर से जा रहा होगा कि यार बता तो रही नहीं अरोड़ा जी लगे हुए हैं। पेशेंस रखो, एक एक चीज को डिटेल में बताऊंगा, थोड़ा होले होले चलेंगे, बढ़िया चलेंगे और दमदार चलेंगे कि इसके बाद साला आपको कितना भी कोई रगड़ दे करके आओगे क्वेश्चन, एमसीक्यू हिट करके आओगे, लिख के भी आओगे, ठीक है, ये मेरा प्रॉमिस है। तो उसी कंडीशन में यहां पर उपलब्धता पर नियंत्रण स्थापित, यानी कि नियंत्रण करता है जब किसी चीज को, ठीक है। भारत के अभिप्राय में अगर हम देखें तो केंद्रीय बैंक का मतलब यहां पर रिजर्व बैंक के तौर पे ही हमें जो है देखने को कुल मिलाकर हमें देखें तो हमें मिलता है, ठीक है। इसके बाद हमें यह पता चलता है कि देखो रिजर्व बैंक साख के नियंत्रण नियमन हेतु दो विधियों का प्रयोग करता है, जिसमें आपका परिणात्मक उपाय, जिसमें मौद्रिक उपाय डायरेक्ट होते हैं, और एक होता है गुणात्मक उपाय जो गैर मौद्रिक उपाय, यानी कि ये मौद्रिक उपाय और ये गैर मौद्रिक, यानी कि अगर हम देखें तो इसको हम एक तरह से गैर मौद्रिक उपाय भी कहते हैं। गैर मौद्रिक जब हम इसको उपाय कहते हैं तो गैर मौद्रिक उपाय का मतलब ये हुआ कि जब डायरेक्ट डायरेक्ट अपने मतलब कि जहां पर पैसे को लेकर बात नहीं होती, सिर्फ आरबीआई अपने टूल्स का यूज करता है, यानी कि गैर मौद्रिक मतलब समझो कि ऐसा नहीं कि पैसा लाके डाल दिया, नहीं, यहां पे सिर्फ ये मोटा मोटा ऐसे समझो कि जब आरबीआई अपने टूल्स के थ्रू जब काम करता है, यानी कि उसके पास हथियार दे दिए, उसके वेपन्स के थ्रू काम करता है, पैसे की बात तो हो ही नहीं रही इसमें, इसमें से अपने हथियारों के थ्रू कलची पलटा बेलन सब चला रहा है, लेकिन यहां पर पैसा नहीं दे रहा है, लेकिन कंट्रोल कर रहा है, यानी कि जहां पर पैसे की कोई दे ही नहीं रहा है, आगे डाल ही नहीं रहा है, लेकिन अपने टूल्स के थ्रू मतलब चीजों को जो है उपयोग यहां पर कर रहा है। तो सीआरआर को अभी हम आगे समझेंगे, लेकिन इससे पहले कुछ बेसिक्स को भी हम जो समझने की जो है यहाँ पर कोशिश हम करेंगे, ठीक है। तो यानी कि अब हम देखते हैं डायरेक्ट में, पहले समझो बेसिक्स। कभी-कभी आपको ग्राहक वर्ड समझ आएगा, कभी-कभी मैं क्या बोलूंगा ग्राहक, कि भाई ग्राहक का मतलब, तो ग्राहक का मतलब ये नहीं कि आप उपभोक्ता को समझ जाओ, नहीं, बैंकिंग के अंदर ग्राहक का मतलब होता है सरकारें, सरकारी कंपनियां, बैंक्स, वित्त संस्थान इत्यादि जो भी ट्रस्ट व्रस्ट होते हैं, उन सबको हम ग्राहक की नजर में देखते हैं। यानी कि जब बैंकिंग टर्मिनोलॉजी की अगर हम बात करें तो उसमें हम ग्राहक को सरकार, सरकारी कंपनियां, बैंक, वित्त संस्थान इत्यादि को हम जो है देखने की जो है कुल मिलाकर देखें तो हम कोशिश जो है हम यहाँ पर करते हैं। फिर मौद्रिक नीति के उपकरण यानी कि विधियों के बारे में बात होती है, तो देखो ये कुछ है तो बेसिकली ठीक है, तो इसमें अभी हम सीआरआर की बात करेंगे, ये शायद गलत आ गया, रुको। एक और Basic आता है प्रतिभूतियां, जिसको हम बोलते हैं प्रतिभूति, ठीक है। इसका मतलब है निश्चित आश्वासन या फिर एक तरह से सिक्योरिटी, ऋण आदि संबंधित सरकार कागज या फिर साख पत्र। पहले सिक्योरिटी को समझो। देखो सिक्योरिटी वर्ड से समझ आ रहा होगा। सिक्योरिटी मान लो आपने होम लोन लिया, होम लोन का मतलब ये हुआ कि बैंक के जो कागज, मतलब आपके जो मकान के कागज हैं वो बैंक के पास है। आपने आपने रजिस्ट्री कराई और आपने बोला कि नहीं भाई मुझे 20 लाख रुपए का होम लोन चाहिए। मान लो आपके अकाउंट में 5 लाख रुपए हैं, भाई आपने सोचा लाओ यार किराया, अगर एक सिनेरियो समझते हैं, मान लो आप एक जॉब करते हैं, आपकी सैलरी मान लो तीस हजार रुपये है, कुछ भी मान लो यार, ठीक है, मान लो यार किसी भी जॉब कर रहे हैं, आपके अकाउंट में भी 5 लाख रुपए पड़े हुए हैं और आप एक रेंट पे रह रहे हैं जिसका किराया मान के चलो करीब छह हजार रुपये, सिक्स के आपका पर मंथ जा रहा है, ठीक है। इस सिनेरियो समझना पहले। उस कंडीशन में आप मतलब कुल मिला के आपको ये समझ आया कि सिक्स के जा रहा है, 5 लाख मेरे अकाउंट में पड़े, क्यों ना मैं 25 लाख का एक मकान ले लूं, मकान ले लूं, फ्लोर ले लूं, फ्लैट ले लूं, व्हाटसोएवर जो भी है। फिर आप गए बैंक के पास, आपको 25 लाख का मकान पसंद आया, आप गए बैंक के पास, बैंक के पास आप गए होम लोन लेने। होम लोन का मतलब ये हुआ कि आपने बोला मेरे पास 5 लाख है, मुझे 20 लाख रुपए का होम लोन चाहिए। मुझे कितने लाख का चाहिए? 20 लाख का मुझे होम लोन चाहिए, ठीक है, 20 लाख का। तो जब 20 लाख का जब आप होम लोन लेने गए, ठीक है, तो बैंक भाई तो आपका है, बैंक बोलेगा क्या सिक्योरिटी है, तो आप बोलेगा माई बाप ये मेरे मकान के जो मैं लेना चाहता हूँ पेपर है, करा दीजिए और आप अपने नाम कर लीजिए, जब मैं आपको 20 लाख का विद इंटरेस्ट के साथ जब मैं आपको चीजें दे दूं तो मुझे आप पेपर दे दीजिएगा। वर्ड को समझना, यानी कि आप बैंक अब क्या है यहाँ पर सिक्योर हो गया, सिक्योर हो गया भाई। आपने एक तरह से सिक्योरिटी को गिरवी रखा, सिक्योरिटी के किसके किस फॉर्म में, आपने पेपर फॉर्म में रखा, नहीं दोगे 3-4 महीना 6 महीना नहीं दोगे, उठा के बैंक तो बेच देगा भाई, बैंक तो किसी का सगा है नहीं। तो उस कंडीशन में जब आपने चीजें जब आपने बेची, ठीक है, जब चीजें आपने कुल मिलाकर जब बेची, ठीक है, आपने मतलब सॉरी मतलब गिरवी मतलब बैंक के पास गिरवी रखी और आप बैंक ने आपको मतलब पैसे दे दिए 20 लाख और कुल मिलाकर आपको एक आपका मकान मिल गया। आपने भी सोचा चलो यार छह, छह हजार तो मैं रेंट दे ही रहा था, अब कोई नहीं 10,000 रुपये मैं दूंगा 10 साल तक, तो मेरा कुल मिला के मेरा मकान अपना हो जाएगा। मैं एक सिनेरियो बता रहा हूँ। आपने ये सोचा ठीक है 4,000 ज्यादा जाएंगे, हाथ टाइट कर लेंगे, फालतू खर्चे कम कर लेंगे, इधर उधर घूमना कम कर लेंगे, टूर कम मारेंगे, ठीक है, सिगरेटें कम पी लेंगे, तो कुल मिला के हम 10,000 रुपये जो हम बैंक कर देंगे, 10 साल में हमारा चीजें जो है नॉर्मल हो जाएंगी। आपने भी दिमाग लगाया कि ठीक है जहां मैं पहले रेंट भरता था 10,000 रुपये किस्त दे रहा हूँ तो मेरा मकान भी मेरा अपना हो जाएगा, कल को मैं उठा के इसको बेच के कहीं और निकल लूंगा, समझ गए। तो यानी कि यहां पर आपने ये देखा कि आ-, बैंक ने आपसे सिक्योरिटी ली, आपके मकान के पेपर, इसी को एक तरह से प्रतिभूति। अब समझो ये हो गया। कभी-कभी क्या होता है, गवर्नमेंट भी ना चीजें निकालती है, जैसे बोलते कि भाई हमें पैसे की जरूरत है। ध्यान से समझना, प्रतिभूति सिक्योरिटीज क्या होती है, एक तरह से पेपर होता है, एक पे, सिक्योरिटी पेपर समझ लो, उस पर लिखा रहता है पूरी भी जो भी कानूनी कार्रवाई होती है, पिक पेपर होता है, उसमें चीजें होती हैं, और वो एक तरह से सिक्योरिटी के तौर पे एक प्रूफ होता है कि हाँ भाई ये बंदा जो है गिरवी रख रहा है, फिर जो भी है, तो उसको हम प्रतिभूतियों के तौर पे हम समझने की कोशिश करते हैं। मैंने बहुत ही आसान लैंग्वेज में विद एग्जांपल्स के थ्रू मैं आपको जो है यहाँ पर कुल मिलाकर बोलूं तो मैं आपको जो समझाने की जो है यहाँ पे कोशिश कर रहा हूँ। तो हमें ये पता चला कि प्रतिभूति होती है जिसमें सरकारी, अब देखो ऐसे भी समझो, साख पत्र, मान लीजिए बैंक, आप सरकार बोलती है भाई हमें मान लो एक लाख रुपए, एक लाख करोड़ की जरूरत है, हम सभी लोगों को एक वचन देते हैं, हम सभी लोगों को एक वचन देते हैं कि जो बंदा हमसे, मतलब कोई हमें अगर पैसा देगा, मान लो सरकार आई बीच में, वो बोलती है भाई जो भी बंदा आएगा हम उसको रिटर्न में नाइन परसेंट के हिसाब से ब्याज देंगे, जो भी अमाउंट अगर कोई मतलब हमें देता है तो हम उसका एक साल के बाद उसको मतलब कि नाइन परसेंट के हिसाब से इंटरेस्ट देंगे। तो सरकार अब यहाँ पर बॉन्ड जारी करती है, क्या करती है, जो एक तरह से जो सिक्योरिटी पेपर्स ही होते हैं, यानी कि आप ऐसे समझो कि एक तरह से जो सिक्योरिटी पेपर ही जो हमें देखने को यहाँ पर मिलते हैं। तो प्रतिभूति समझ आई, यानी कि इस टाइप, इस काइंड ऑफ पेपर जो अमाउंट सिक्योर होता है, मतलब उस पर रिस्क के चांसेस जीरो होते हैं। तो यहाँ पर कंक्लूजन क्या निकला, जहाँ पर रिस्क के चांसेस जो होंगे बिल्कुल जीरो होंगे, उसको हम जो है कुल मिलाकर जो है प्रतिभूतियों के तौर पर जो है समझने की जो कोशिश करते हैं। तो आज मैं सिर्फ प्रतिभूतियों तक ही समझा, Basic था, क्योंकि देखो दोस्तों इसके बाद सीआरआर को भी समझाना बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं चाहूँ तो मैं पांच मिनट के अंदर पूरा कोर्स कंप्लीट, आधे घंटे पूरी बैंकिंग समझा सकता हूँ, नहीं, ये मेरी लॉन्ग सीरीज है जो हमेशा पड़ी रहेगी यूट्यूब पे। तो मैं यही चाहता हूं कि कम से कम मेरा बच्चा अगर देख रहा है कोई तो यार खुद बोले मजा आ गया, क्योंकि जब दिल से फीलिंग आएगी ना, मैं वही चाहता हूँ। मैं ये नहीं खाना पूर्ति नहीं, अगर पढ़ाऊंगा तो दिल से पढ़ाऊंगा, तो सारा मैं सीरीज ही नहीं कराता, मैं ऐसा आदमी हूँ। तो अब मैं दिल से पढ़ाऊंगा तो बिल्कुल दिल से पढ़ाऊंगा। तो आज के लिए इतना ही, फिर नेक्स्ट वीडियो में फिर आगे बढ़ेंगे। तो थैंक यू।